हेलो फ्रेंड्स आज दिखिए मैं आपके साथ कुछ अपने पैनों का जो मेरा एक्सफिरेंस है वो मैं शेयर करूंगी क्योंकि एक्जाम्स आने वाले हैं बच्चे बहुत कन्फ्यूज रहते हैं कि हम कौन सा पैन यूज करें कौन सा नहीं तो मैं यहां पर छोटी छोटी टिप्स दोंगी कि हमें किस तरीके से पैन यूज करना चाहिए और एक्जाम्स के लिए हमें पैनों की तियारी कुछ किस तरीके से करनी चाहिए क्योंकि अब जब बोट के एक्जाम 15 से 20 दिन बाद शुरू हो जाएंगे तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है इस्पेसली पैन को लेकर कि आप अपने पैनों को किस तरीके से यूज करें एक्जाम्स के लिए तो ये वीडियो जरूर देखिए ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल पैनों का review करूंगी और कुछ पैनों का अपने साथ जो experience हो का वह भी शेयर करूंगे और जो मेरे students हैं उन लोगों ने भी जो मेरे साथ बताया है मेरे साथ share किया है कि यह मैं अच्छा है तो उन सब को मिलाकर यह मैंने पूरा एक review त्यार किया है जो कि मैं आपके साथ अपना जैसा कि इसका नाम है वैसा ही इसका काम है बहुत अच्छा पैन चलता है यह और यह जब हम लिखते हैं तो बहुत ही मतलब smooth चलता है यह देखिए इसकी मुझे personally बहुत पसंद है पैन इसलिए मैंने इसका अपना मतलब उसमें अपने लिस्स में लिखा है रखा है कि यह पैन बहुत अच्छा है यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूंगी कि जिस पैन का review market में बहुत चबडस्त है कि यह पैन बहुत अच्छा ह और जो वह पैन अच्छा नहीं है उसका भी नाम में बताऊंगी अपनी वीडियो में और आपको दिखाऊंगी भी ठीक है तो देखिए यहाँ पर यह बटर जेल है यह बहुत अच्छा पैन है इसके बाद में आता है सेलो डेको जेल यह देखिए पांच रुपे का पैने म लेकिन मैंने से अपने लिस्ट में शामिल किया है क्योंकि यह बहुत अच्छा चलता है और इसको जो पकड़ने में बहुत कमफर्टेबल जो फील होता है वह भी है इसमें तो इस पैन को भी आप बड़े आराम से एक्जाम में इससे भी लिख सकती है तो यह पैन भी चलान में अच्छा है इसकी जो डाक इंक की डाकने से वो ना तो ज्यादा है ना लाइट है ना तो कम है न ज्यादा है तो आप इसको भी अपने उसमें एक्जाम में रख सकते हैं अब इसके बास मैंने लिया है टेक्नो जल इसका नाम बहुत है नो डाउट यह पैन बहुत अच् अच्छा हम यूज कर सकते हैं कि चलने में भी अच्छा है और एक चीज में कहना चाहूंगी जब घर्मी जैसे जैसे बढ़ जाती है तो कई वार हमारा पैन जो होता है वह लीक कर जाता है तो उसके लिए आप इनको ध्यान रखें कि बहुत ज्यादा होट प्लिस में अपने पैनों को न रखें जैसे कही वार ऐसा होता है कि आप इस चीज को एक्सपरिमेंट भी कर सकते हैं कि आप गारी में पैन को छोड़ दीजे क्योंकि गारी यह कैसी चीज होती है कि वह जब तक हम बैठते हैं तब तक तो उसमें इसी चलता है उसके बाद में वह बंदर है तो वहां पर आप देखेगा इस Qi को कि वह पैन कंपेरिटिव और पैनों के जो नौर्मल प्लेस पर रखा होगा वह जल्दी लीग कर जाता है तो नीम चीज प्रहकों जहां पर होड़ प्लेस ज़ादा होता है जहां पर गरmahlen जादा होती है तो बहूं पे गाय वार अच्छे अच्छे पैनं भी लीग कर जाते हैं, तो ऐसा नहीं है कि फर वो पैन अच्छे नहीं है, तो यह चीज़ हैं, छोटी चीज़ हैं कि आप अपने पैनों को किस तरीके से संभाल करते हैं, कहाँ नूर्मल प्लेस में रखें, करेंगे कि यह प्रिज में रखिए क्योंकि बहुत सारे मेरी वीडियो को सुनके गलत उसमें मतले जाएगा मेरा मतलब कहने का एक नॉर्मल प्लेस में रखें तो वह ठीक चलेंगे बहुत ज़्यादा गड़नी होती है क्योंकि टैंप्रेचर बहुत ज्यादा एकदम से मैंने के वर यह चीज़ें अजमाई हुए है यह यूनोमेक्स जेल पैन है यह भी बहुत अच्छा है यह मैंने कुछ अच्छे पैन अपने उसमें ही रखें हैं यह सारे पैन ऐसे हैं जो आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं इसे और अपना कर सकते हैं काम और यह है फ्ल और बाकी में थी इसमें इतनी softness नहीं है और यह हलका जल्दी बहुत मदब कुछ टाइम बाद भी रुक रुक कर चलने लगता है इसलिए यह मुझे थोड़ा सा कम अच्छा लगा एक यह और एक एक्वा जेल सेलो एक्वा जल इसका नाम बहुत सुनाएं एक्वा है पानी की यह रुक कर चलता है तो इसलिए मैंने इसको क्रॉस कर दिया अपने लिस में एक्वा में तो इसको छोड़कर इन दोनों को जो नीचे वाले दो है इन दोनों को छोड़कर आप यह बाकी के ऊपर के जो है यह मेरा एक्सपिरेंस इनके साथ अच्छा है तो आप यह पहन यूज कर सकते हैं और एक चीज और में बोलना चाहूंगी कि एक्जाम्स में जाने के लिए यह मेरी वीडियो का यह लास्ट टिप है आप इसको ध्यान से सुनिए एक्शली क्या है हमारी जो नए पहन होते हैं कई वा थोड़ा सा रफ चलता है तो आप कोई भी पैन अपने अब जैसे एक्जाम आने वाले हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं कि जो भी आपको पैन पसंद हो कोई भी पैन हो जो आपको पसंद हो पैन उसके 8-10 पीस ले आईए और 8-10 पीस लाकियों उनकी रिफिल थोड़ी थोड़ी आप उनको मतलब खतम कर लिजिए उनसे लिख लिख लिखकर अपने पास रख लिजे तो उससे क्या होगा उनका फ़लो बन जाएगा पैन का और आपको एक्जाम में बिक्कुल न्यू पैन से नहीं लिखना पड़े हैं और उसका फ़लो भी बहुत अच्छा होगा उससे र लिखने के लिए पैन निकालें तो उसी में से निकाल कर लिखे चाहिए यह मेरी वीडियो मेरा खुद का परसनली एक्सपीरेंस है और यह मैंने नोटिस भी किया है आप भी देखिएगा आप भी अपना एक्सपीरेंस मेरे साथ शेयर कीजेगा कि क्या आपके जो मैंने आपको टिप बताई है यह आपको भी ऐसा फील होता है क्या अगर होता है तो कई वार ऐसा होता है कि हम भूल जाते हैं एपलाई करना कुछ बातों को तो उसी सिर्फ इसी वजह से मैंने यह वीडियो बनाई थ बातों कि कोई भी आप अगर यूज करते हैं तो उनको आप थोड़ा सा लिखकर रखी ज़ी और चर्फोग में जब वह क्या देना कि थोड़े से घज जाता है गिस जाते हैं जब लगता हें से से तो बहु til नहीं होती है और आपको मेरा यह सिन कैसा लगा आप बताएगा ज़रूर comment करके कि आपको मेरा ऐड़ अच्छा लगा या नहीं लगा आपको इन मैंसे कौन सा pen अच्छा लगता है कौन सा यूज करते हैं और यह दोनो पैन क्या आपने यूज किया है क्या ये वाला experience आपके साथ मेरा जैसा ही है या अलग है कुछ कमेंट सेक्शन में जुरूर बताईगा मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर गुट बाई